Hello student, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक।
आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे इंग्लिश में लेटर लिखने का सबसे जबरदस्त ट्रिक, वो भी बिना पढ़े, यानी बिना पढ़े आप सभी लोग इंग्लिश में जो letter writing होता है उसको आप लोग कैसे लिखोगे। ठीक है, आप सभी को इंग्लिश पढ़ना लिखना दोनों नहीं आता है और आप सभी को जो ये लेटर है बिल्कुल भी नहीं याद है, तो आप सभी लोग इंग्लिश के कॉपी में, ठीक है, इंग्लिश के पेपर के दिन आप सभी लोग आखिरकार जो लेटर है उसको आप लोग बिना पढ़े कैसे लिखोगे। तो यहाँ पे हम आपको बहुत ही जबरदस्त ट्रिक बताने वाले, बहुत ही बेस्ट ट्रिक बताने वाले। अगर आप लोग उस ट्रिक से, ठीक है, letter writing को लिखोगे तो आप सभी को पूरे के पूरे जो टीचर रहेंगे, वो एग्जामिनर जो बोर्ड की कॉपी चेक करने वाले टीचर रहेंगे, वो आपको पूरे के पूरे 100% मार्क्स देंगे। ये मेरी 100% गारंटी है। ठीक है, यानी अगर आप सभी को इंग्लिश जो है लिखना पढ़ना बिल्कुल भी नहीं आता ना, फिर भी आप लोग यहाँ पे मैं ऐसी आपको ट्रिक बताएंगे जिससे आप सभी लोग पूरे के पूरे लेटर को लिख लोगे। और ये जो letter writing होता है ये आपके class 10th में भी आता है और ये आपके class 12th में भी आता है। class 10th में 4 नंबर का, class 12th में 10 नंबर का। यहाँ पे हम आप सभी को लेटर लिखने की ऐसी ट्रिक बताएंगे जिससे आप लोग बिना पढ़े आप लोग इंग्लिश में 4 नंबर class 10th में पक्का कर लोगे letter writing में, और class 12th में 10 नंबर आप सभी का बिल्कुल पक्का हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो हम आपको letter writing की ट्रिक बताएंगे ना, वो आपको पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बताएगा, क्योंकि यहाँ पे हम आपको बहुत ही जबरदस्त ट्रिक बताएंगे जिससे आपको 100% पूरे के पूरे फुल मार्क्स एग्जामिनर देंगे। ठीक है, यहाँ पे हम आपको पूरा लिख करके बताएंगे, जैसे आप सभी का ऑफिशियल लेटर, कंप्लेनिंग लेटर, ठीक है, एडिटर, ये सभी चीजें हम आपको इस वीडियो में बताने वाले। तो सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। ठीक है, और इस वीडियो को बिना स्किप के पूरा लास्ट तक देखिएगा, तभी 100% आप सभी को ये letter writing लिखने का जबरदस्त ट्रिक जो है समझ में आएगा। तो देखिए, सबसे पहले कि यहाँ पे आप सभी के पेपर में इस तरीके से राइटिंग का, यहाँ पे राइटिंग सेक्शन दिया रहेगा। ठीक है, और राइटिंग में दूसरे नंबर का क्वेश्चन है यहाँ पे कि write a letter to the district magistrate यानी डीएम, ठीक है, complaining of the blowing of loud speaker till late night disturbing the neighbourhood in their sleep and studies. ठीक है, और ये जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है लेटर, ये आप सभी के class 10th और 12th में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और बोर्ड एग्जाम में जो होते हैं इसी तरीके से जो होते हैं ये आपकी स्टडी से भी रिलेटेड है। ठीक है, यानी इसी तरीके से ये आप सभी के letter writing बोर्ड के पेपर में आता है। ठीक है, यानी बोर्ड के पेपर में सरल नहीं आता है, बिल्कुल इसी तरीके से आता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग तैयार जरूर कर लीजिएगा।
देखिए, अब आप सभी को इस तरीके से आ गया लेटर लिखने के लिए। अब आपको ये लेटर नहीं आ रहा है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं याद है। अब आपको यहाँ पे ट्रिक से कैसे लिखना है, देखिए आपको कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। ऐसी ट्रिक हम आपको बताने वाले हैं कि आप लोग इस क्वेश्चन जो है ना, इसी क्वेश्चन से ही आप लोग पूरे के पूरे लेटर लिख लोगे और एग्जामिनर, ठीक है, पूरे के पूरे अगर देखेगा तो 100% आपको मार्क्स देगा, पूरे 100% नंबर देगा। सबसे पहले देखिए ये क्या है, राइटिंग है। तो आपको यहाँ पे ये लेटर राइटिंग है, तो आपको सबसे पहले कॉपी के ऊपर इस सिरे पर ऐसे लेटर राइटिंग लिख देना है, ठीक है। इसके बाद नंबर जो भी है उसको आपको ऐसे लिखना है, आंसर टू क्वेश्चन नंबर, ठीक है। अगर यहाँ पे दूसरा नंबर है तो यहाँ पे आप लोग दूसरा नंबर को ऐसे लिख दीजिए, ठीक है। इतना आपको सबसे पहले लिखना है, यानी शुरुआत इसी तरीके से करना है। सबसे पहले देखिए ये लेटर राइटिंग में क्या है कि write a letter to the district magistrate, ठीक है, डीएम जिसको कहते हैं, complaining of the blowing of loud speaker till late night disturbing the neighbourhood in their sleep and studies, ठीक है, इस तरीके से दिया हुआ है। इसका मतलब है कि यानी कि ये जो पत्र लेखन है ये किस पे है, जैसे देर रात तक लाउड स्पीकर बजाने पर, ठीक है, जैसे आप सभी के देर रात तक कोई पड़ोसी या कोई भी देर रात तक लाउड स्पीकर बजा रहा है तो इसके लिए आपको जो है कार्रवाई करने के लिए, ठीक है, कंप्लेन करने के लिए आप सभी को डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी डीएम को आपको कार्रवाई पत्र लिखना है, ठीक है, शिकायती पत्र लिखना है जिलाधिकारी को। वो यही चीजें है। अब आपको देखिए लिखना कैसे, आपको बिल्कुल नहीं याद है, बहुत अच्छी ट्रिक बताएंगे जिससे आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे। सबसे पहले आप सभी को ये ध्यान देना होगा कि आपको देखिए लेटर राइटिंग जो है लिखने का सही तरीका पता है तो आप सभी को जो है एग्जामिनर पूरे नंबर देंगे, ठीक है, क्योंकि जो लेटर राइटिंग है इसमें स्टेप मार्किंग आपको दिए जाते हैं, ठीक है। कैसे दिए जाते हैं अभी देखिए, जैसे यहाँ पे एड्रेस ऑफ द एड्रेसी इस तरीके से दिया है, ठीक है। तो यानी सबसे पहले आपको लेटर राइटिंग में एड्रेस लिखना है, ठीक है, यानी एड्रेस दो एड्रेस होते हैं। सबसे पहले वो एड्रेस आप सभी को लिखना है जो कि सेंडर है, यानी जो पत्र भेज रहा है, जो पत्र लिख करके दूसरे को भेज रहा है, सबसे पहले उसका पता लिखना है, ठीक है। तो आपको एड्रेस आप एड्रेसिंग में यानी जिस, और आपको लिखना भी है तो उसको कोई अलग तरीके से लिखना है, ठीक है। लेटर राइटिंग है इसमें बिल्कुल अलग तरीका लिखना है। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट मिस्टेक कर देते हैं जिससे उनको नंबर नहीं मिलते, चाहे वो कितना अच्छा क्यों ना लिखे हो, लेकिन देखिए अगर आपको तरीका पता है ना तो आप लोग अपने से बनाकर भी लिखोगे, कोई ट्रिक से भी लिखोगे ना, फिर भी आपको एग्जामिनर 100% नंबर देंगे, क्योंकि आपको लिखने का सही तरीका पता है, ठीक है। तो यहाँ पे एड्रेस ऑफ एड्रेसिंग, ठीक है, यानी सेंडर का नाम। उसके बाद यहाँ पे रहेगा डेट लिखने के लिए, ठीक है। डेट आप सभी को यानी डेट को देखिए इसमें जो है बहुत ही अलग तरीके से लिखना है, जैसे इसमें आपको ऐसे लिखना है, ठीक है, यानी फोर्थ मार्च, ठीक है, जो भी है यहाँ पे उस सन को लिख दीजिए। जैसे आप सभी लोग कोई सन लिखना है तो लिख दीजिए, यानी ऐसे लिखना है, ये नहीं कि आपको चार, ठीक है, तीन, दो हजार जो भी है ऐसे आपको नहीं लिखना है, ठीक है, ऐसे लिखना ये सही तरीका है, लेटर में ऐसे लिखना है। उसके बाद द एडिटर, यानी आप सभी लोग ये जो पत्र लिख रहे हो वो किसको लिख रहे हो, यानी रिसीवर, ठीक है, यानी वो पत्र किसको प्राप्त हो रहा है, तो हम ये पत्र जो लिख रहे हैं ये डीएम को लिख रहे हैं, ठीक है, यानी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को लिख रहे हैं। तो यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट लिखना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे सैल्यूटेशन रहेगा। सैल्यूटेशन मतलब कि ये जो आप लोग पत्र लिख रहे हो वो सर को लिख रहे हो या मैडम को लिख रहे हो, तो उन्हीं को आप सभी को लिखना है, ठीक है, कामा लगाकर। उसके बाद सब्जेक्ट आप सभी को लिखना है, यानी सब्जेक्ट में कैसे सब्जेक्ट ढूंढना है, बहुत ही अच्छा तरीका बताएंगे, बिल्कुल भी आपको टेंशन नहीं लेना है, बिल्कुल फ्री माइंड करके आप लोग पढ़िए। समझिए कि हमारा दस नंबर जो है ये जो वीडियो है, ठीक है, देख रहे हो उसमें बिल्कुल पक्का हो जाएगा, हम आपको पक्का करा देंगे। यहाँ पे देखिए, उसके बाद देखिए कंटेंट हो जाएगा, यानी इसमें बॉडी आप सभी को लिखना है। और उसके बाद लास्ट में यहाँ पे सिग्नेचर ही आप सभी को लिखना है, यानी यहाँ पे साइन होता है, ठीक है। और लास्ट में आपको योर्स फैथफुली यानी आपका वफादार, और एग्जाम में नाम नहीं लिखा जाता तो एक्स वाई जेड लिखना है। यानी इतना आपको तरीका पता हो गया, ये पूरे अगर इतने पॉइंट आप सभी लोग को पता हो गया, इसके बारे में याद नहीं करना है, सिर्फ ये आप सभी को यहाँ पे समझना है कि हाँ इन सब चीजों की जगह आपको क्या लिखना है लेटर लिखते समय, ठीक है, और बाकी इन सब चीजों को याद नहीं करना है। तो इतना चीजें आप लोग समझ गए तो समझे पूरा लेटर आप लोगों ने लिख लिया, ठीक है। देखिए सबसे पहले आपको शुरुआत करना है लेटर जो है लिखना वो इस साइड से, ठीक है, यानी यहाँ पे आप लोगों ने नंबर लिखा और इसके बाद एक लाइन की गैप देकर यहाँ से आपको क्या करना है, letter writing शुरुआत करना है, ठीक है। सबसे पहले हमने आपको बताया कि आपको एड्रेस लिखना है, यानी आप लोग पत्र जहां से लिख रहे हो वो एड्रेस लिखना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप सभी को जैसे शहरों में होता है क्या कि यहाँ पे कॉलोनी रहती है, कई कॉलोनी रहते हैं, तो उसमें ऐसे लिखना है आपको यहाँ पे जैसे सेवन कॉलोनी, ठीक है, कावा कानपुर, यानी अगर आपको नहीं याद है ये सब कानपुर वानपुर तो आप लोग जहाँ के हो ना उसी जगह का आप लोग यहाँ पे लिख दीजिएगा एड्रेस, ठीक है, अपना ही एड्रेस लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए डेट में जैसे जो भी डेट रहेगा एग्जाम जिस दिन दोगे वही डेट आपको लिख देना है, जैसे फोर्थ मार्च और जितना यहाँ पे सन रहेगा उसको आपको ऐसे इसमें लिख देना है, ठीक है, एक्स एक्स के जगह पे। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमने आपको बताया था कि इसमें द एडिटर यानी कि रिसीवर, जिसको ये पत्र आप लोग भेज रहे हो उसका यहाँ पे लिखना है। तो हमें ये पत्र किसको हमने लिखा है, ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को लिखे, ठीक है, डीएम को लिखे। यहाँ से मीनिंग आपको दिख रही है बिल्कुल सही से, इसको यहाँ पे आप लोग छाप दीजिए, ठीक है। किसी का भी आपको लिखने के लिए अगर जैसे प्रिंसिपल को देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन में आया ना, ऐसे लेटर में भी आ जाता है, तो यहाँ पे मीनिंग रहेगा एप्लीकेशन यहाँ पे प्रिंसिपल में, ठीक है, प्रिंसिपल का रहेगा, जिसको आपको लिखना रहेगा उसका मीनिंग आपके क्वेश्चन में ही दिया रहेगा। तो बिल्कुल सही सही यहाँ से छाप दीजिए द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहाँ पे बैठे हैं, तो वो जहां पर भी बैठे वो एड्रेस लिख दीजिए, जैसे लखनऊ में, ठीक है।
ऐसे आप लोगों ने कर दिया और यहाँ पे हो सके तो आप लोग ऐसे कामा भी लगा दीजिएगा। और इसके बाद देखिए हमने आपको बताया कि यहाँ पे सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट की मीनिंग आई होप कि सभी को याद होगा, ठीक है। नहीं याद है तो छोटा सा मीनिंग है, याद कर लो आप लोग। अब देखिए सब्जेक्ट भी आपको याद करने की जरूरत नहीं, आपके क्वेश्चन से सभी चीजें आपको हम क्वेश्चन से बताएंगे, आपको बाहर से कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आप सभी के पास माइंड है, आपको तरीका पता है, तो आप लोग उस क्वेश्चन से ही आंसर बना दोगे और वो सौ परसेंट करेक्ट भी हो जाएगा, ठीक है। सिर्फ आपको लिखने का सही तरीका पता होना चाहिए। अब देखिए इतना चीजें आप लोगों ने लिख दिया, सब्जेक्ट हो गया, सब्जेक्ट आप लोग ब्लैक पेन से ऐसे हेडिंग लिख दिए। इसमें आपको क्या लिखना है सब्जेक्ट में, देखिए क्या होता है कि आप लोग ये पत्र जो पूरा लिख रहे हो ना, ये किस पे आधारित है, आखिरकार क्यों लिख रहे हो, वही इसमें सब्जेक्ट है। तो हम किस पे क्यों लिख रहे हैं, यहाँ पे ब्लोविंग ऑफ लाउड स्पीकर, यानी कि लाउड स्पीकर तेज बजाने पर, ठीक है, यानी लाउड स्पीकर के बजने पर हम ये पत्र लिख रहे हैं, शिकायती पत्र। तो हमें यहाँ पे सब्जेक्ट मिल गया। सभी दुनिया की किसी भी लेटर आ जाए, ठीक है, आपको यही ट्रिक लगाना है। एक हजार प्लस लेटर का हम बात करें, अगर आ जाए तो आपको यही ट्रिक लगाना है और पूरे क्वेश्चन इसी में आपके आंसर छिपे रहते। देखिए सब्जेक्ट भी हमारा इसी में छिपा है, यहाँ पे ब्लोविंग ऑफ, यहाँ पे लाउड स्पीकर, ठीक है, ये हमारा सब्जेक्ट मिल गया। यानी हम जो ये पत्र लिख रहे हैं ये लाउड स्पीकर के तेज बजने के कारण लिख रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ब्लोविंग ऑफ लाउड स्पीकर लिख देना है। इसके बाद देखिए ये जो हम लिख रहे हैं ये डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को लिख रहे हैं, यानी कि यहाँ पे डियर सर लिख दीजिए आप लोग, ठीक है। और उसके बाद ऐसे कामा लगा दीजिए ब्लैक पेन से लिख करके। और शुरुआत देखिए आपको कैसे करना है, दो लाइन है, दो लाइन याद हो गया तो पूरे के पूरे, चाहे दुनिया के कोई भी तरीके से लेटर आ जाए, चाहे किसी भी प्रकार का, आप लोग लिख लोगे, ठीक है। ये दो लाइन क्या है, यहाँ पे विथ मोस्ट रिस्पेक्टफुली, ठीक है, इससे आप सभी को शुरुआत करना है। अगर ऐसे शुरुआत कर दिए, ठीक है, यानी कि अगर यहाँ से अगर ये दो लाइन याद है तो लिखेंगे, अगर नहीं याद है ना तो यहाँ से, यहाँ से लेकर के सिर्फ यहाँ पे डियर सर तक लिख दिया आप लोगों ने ना, तो ये पूरा आप सभी का अगर दस नंबर का है तो तीन नंबर सिर्फ यहाँ से यहाँ तक लिखने के जो है एग्जामिनर आपको दे देंगे, क्योंकि ये लेटर है इसमें स्टेप मार्किंग होता है, ये भी एक स्टेप है, यानी तीन नंबर का ये स्टेप है, ठीक है। उसके बाद सात नंबर छह नंबर आपको इधर मिलेंगे, जिसे दस नंबर का है तो, ठीक है। तो आप सभी को यानी कि इतना अगर याद है तो इतना ही जरूर लिखिए, लेकिन जरूर लिखिए, छोड़िए मत, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसको लिखने के बाद इसके ठीक ऐसे नीचे से लिखना है, ठीक है, विथ मोस्ट रिस्पेक्टफुली, ठीक है, यानी अत्यंत समानतापूर्वक, comma I would like bring your kind attention towards, ठीक है, following facts for your परूजल, ठीक है, एंड नेसेसरी एक्शन, इस तरीके से आपको ये आपको दो लाइन तैयार कर लेना है, ठीक है। इसका जो इसका मतलब है, ठीक है, वो क्या है कि अत्यंत समानतापूर्वक मैं आपका ध्यान आपके अवलोकन और आवश्यक कार्रवाई के लिए जो है निम्नलिखित तत्वों की ओर आपको याद दिलाना चाहता हूँ या लाना चाहता हूँ। तो देखिए, अगर आपको ये दो लाइन याद है तो आप लोग लिखिए, ठीक है, जिससे अगर दस नंबर का है तो आठ नंबर मिल जाएँगे, नहीं लिखोगे तो सिर्फ दस नंबर का है तो पांच नंबर मिल जाएंगे, ठीक है, यानी आपको जितना नंबर लेना है उस हिसाब से आप लोग लिखिएगा। तो ये दो लाइन याद है तो लिखिए, नहीं याद है तो मत लिखिए, लेकिन जरूर याद कर लीजिए। इस तरीके से लिखना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पे जो एग्जामिनर रहेंगे ना वो इस तरीके से सब्जेक्ट देखेंगे तभी आप सभी को समझ जाएंगे कि आप बहुत ही टॉपर हो, क्योंकि सब्जेक्ट लिखने से आपके लेटर में जो है चार चांद लग जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लिखना है। इसके बाद देखिए ये जो विथ आप लोगों ने लिखा है ना, ठीक इसी के नीचे से आपको यहाँ पे लिखना है देयरफॉर, ठीक है, comma I request you to take an action immediately in this matter, ठीक है, इतना लिखना है आपको, यानी ये भी आप सभी को तैयार करना है। अगर ये नहीं याद है तो सिर्फ यही दो लाइन आप लोग तैयार कर लो, इतना ही लिख देना, ठीक है। और लास्ट में आपको लिखना है thanking you yours faithfully X Y Z, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में आपको नाम नहीं लिखना है, तो यहाँ पे थैंकिंग आपका धन्यवाद, योर्स फैथफुली यानी आपका वफादार, ठीक है, या इस तरीके से, और यहाँ पे एक्स वाई जेड यानी आपको नाम नहीं लिखना है, एक्स वाई जेड पेपर में लिखना है। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, पूरा ऐसे ही आपको लेटर लिखना है, ठीक है, पूरा ऐसे लिखना है। अगर इस तरीके से आप लोग लिखते हो तो आपको पूरे के पूरे दस नंबर का है तो दस नंबर, चार नंबर का है तो आपको यानी कि एक दो नंबर एग्जामिनर सिर्फ काटेंगे, बाकी पूरे के पूरे नंबर आपको दे देंगे, ठीक है। अगर आप सभी की जो लिखावट है, आपकी जो हैंड राइटिंग है, ठीक है, वो खराब है तो आप सभी को क्या करना है, यानी अगर आपकी लिखावट खराब है तो आपको दो वर्डों के बीच में ऐसे एक एक पेन की गैप देकर लिखना है, ठीक है, इस तरीके से, जिससे आपकी जो लिखावट है वो देखने में अच्छी लगे और आप सभी को पूरे के पूरे नंबर मिले। देखिए अगर आप लोग इसको और बड़ा तो नहीं बनाना है, लेकिन अगर और, और अगर आपको ये दो लाइन नहीं याद होता और आप कुछ लिखना चाहते हो तो आप लोग यहाँ पे दो लाइन में, ठीक है, पैसेज के भी दो लाइन को आप लोग छाप सकते हो और इसको बीच लाइन से छापना है, यानी फोर स्टॉप से, यहाँ से यहाँ से लेकर के आप लोग यहाँ तक दो लाइन इसमें छाप सकते हो, ठीक है। अगर नहीं याद है तो, अगर याद है तो सिर्फ इतना ही लिखिएगा जितना हम आपको बताएं। तो अगर आप लोग कमजोर हो इंग्लिश में और आप सभी को, ठीक है, यानी टेंशन हो रहा है कि आखिरकार लेटर वगैरह हम कैसे लिखेंगे, तो इस तरीके से आप लोग इस ट्रिक से लिखिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट जो है पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। आप लोग पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ऐसे ही आप सभी को शुरुआत करना है, क्योंकि जो शुरुआत तक करने के तरीका रहता है ना, उसी को सिर्फ एग्जामिनर देखते हैं और आपको पूरे नंबर दे देते हैं। तो इस तरीके से आपको पूरा ऐसे लिखना है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
बाकी हमारे चैनल पे इंग्लिश के सभी टॉपिक में पास होने की ट्रिक की वीडियो आ गई है। इसी वीडियो के लास्ट में आपको प्लेलिस्ट दिखेगा, उसी पर क्लिक करके आप लोग देख लेना और इस वीडियो को शेयर करना और अपनी अच्छी प्यारी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी कमेंट जरूर कीजिए।
आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। Thanks, all the very best, bye bye.